No doubt 2022 जो साल है वो महिंद्रा काफी trending है Because एक के बाद एक ऐसे launches और unveil करें है Like Scorpio N, Like Scorpio Classic और much awaited जो 5 electric vehicle के concept अभी दिखाये थे उनका अगला launch आने वाला है आज सितंबर को जो है much awaited EXUV300 concept का real version that is XUV400 electric vehicle आनन महिंद्रा साहब ने जो गणेश चतुरती थी उस दिन इसका teaser जो है 15 second का release किया था ट्वीटर पे आज आपन आपको बताने वाले हैं इस से जुड़ी कुछ ऐसी detailed information यदि आप plan कर रहे हूं Nexon EV Max लेने के लिए तो रुको जरा सबर करो इसके बारे में सुनकर जाओ तो करते वीडियो को start let's begin तो जैसा इसका नाम है Mahindra XUV400 ऐसा speculated है कि इसकी जो range है वो 350 km से लेकर 400 km तक की होने वाली है single charge में तो ये काफी अच्छी चीज है ये direct इसका competition होने वाला है नेक्सोन EV Max और बहुत हद तक जो है Kona Electric और MG ZS EV भी इसके competitor होने वाला है जो exterior होने वाला है तो bronze with black combination आपको radiator grill में देखने के लिए मिल जाएगी X motive जो है इसमें meshes लगे रहेंगे bronze और black finish में twin peak जो logo होने वाला है थोड़े से showcase कर दिये गाए है जहां पर आपको आएगेस यहां पर LED projector headlamp देखने के लिए मिल जाएंगे वित similar type DRL लाइक जो XUV 3 00 में आती है बस ये नीचे तक नहीं होने वाले लाइक fog lamp तक ये नहीं आएंगे जो XUV 3 00 है it's an sub 4 meter compact SUV 3995 mm इसकी लेंथ होगी बट जो XUV 4 00 है it's an full fledged 4 meter SUV 4.2 meters की इसकी लेंथ बताई जा रही है बाकि height, width और wheelbase जो है वो unchanged रहने वाला है length जो है इस वज़े से बढ़ा दिया जा रहा है because जो इसका battery pack होने वाला है LG source होने वाला है NMC battery जो की boot space थोड़ा सा घेरेगी I think lithium, nickel, manganese, cobalt, oxide इस battery का full form होता है जिसको short form में कहा जाता है NMC LG से source किया है इनोंने और ऐसा कहा जा रहा है यह आपको बहतर efficiency देने वाली है और साथी साथ ज्यादा range देगी single charge में यह जो है NXON EV Max से और NXON EV से बहतर Interior की बात करें तो कुछ XUV 3W से मिलता जूलता है पर touchscreen का जो size वो बढ़ा दिये जाएगा और इसमें आपको add-ass feature भी देखने के लिए मिल जाएगा just like XUV 7W इसका जो unveil है, reveal है वो I guess 8 September को होने बाला है जो कि आनन महिंद्रा सर ने अपने Twitter पर tweet करके यह चीज़ बताई थी तो अच्छी चीज़ लगी कि 2022 में मई से महिंद्रा trending पर है अपने Scorpio N के साथ, Scorpio Classic के साथ और जो born electric vision था उसके साथ और अब जो upcoming SUV है, electric vehicle E-XUV 3W concept का reality version XUV 4W तो ऐसा लगता है कि यह गाड़ी काफी अच्छा होने वाली है, because 150 BHP की यहां पर ऐसा बताया जा रहा है पावर देखने के लिए मिल जाएगी और nearby कुछ टॉक मिल जाएगा, just like XUV 3W platform same होने वाला है, थोड़ा सा extend किया जाएगा, because of more boot space offer कर दिया जाएगा, ताकि जो घेरा भी जाए battery pack के दुआरा, उसके बाद भी आपके बूट space बच जाएगा, otherwise यदि अभी same length पे battery pack add कर जाएगा, तो आपको boot space बिलकुल नहीं मिल गा, XUV 3W में that's why 4.2 meter इसकी length करी जा रही है, expected price की बात करो, तो 14 से 16 लाक एक शोरूम इसकी हो सकती है, और ये तगड़ा competition देने वाली है, Nexon, EV Max को, कहीं न कहीं ये sales को 100% affect करने वाली है, ये आपकी in glow platform पे बेस नहीं है, जो दिसंबर 2024 से गाडियां आएंगी like XUV 8OO, XUV 9OO, वो रहें पे ही base है, XUV 3OO के, अब यहां पर conclusion की बात करें, तो हमें proud होने वाला है, कि हमारे Indian brands भी आज बहुत प्रगती कर रहे हैं, और ये जो एक proud moment है हम सब के लिए, लेकिन हा, सबसे बड़ा जो यहां पर खेल खेलने वाला है, वो खेलने वाला है, वो खेलने वाला है, वेटिं पीरियड होगा, तो कहीं न कहीं, Nexon EV Max ही लोग लेने वाले हैं, because of its reliability, but अगर इसका वेटिंग पीरियड कम होता है, Nexon EV Max के comparison में, then it will be a great product, great option, under this price point, because जो XUV 3W की performance से खुश है न, वो इसको भी लेना prefer करेंगे, अब बात कर लेते हैं, क्या इसमें IC engine variant आएगा, अभी इ detail नहीं है, पर अगर इसमें IC engine variant आगया न, तो यह बहुत अच्छा option बन जाएगा, because आपको जादा बूट इस्पेस मिल जाएगा, और जिनको XUV 3W से ही शिकायत थी कि बूट इस्पेस कम है, उनके लिए फिर यह XUV 4W पूरा कर देगा, ठीक है, तो जिसको जादा बूट आपको जादा बूट इस्पेस में अच्छी परफॉरमेंस रिए शुड इस्पेस में अच्छी परफॉरमेंस रिए शुड देफिनेटली प्रिफर इस XUV 3W, because of competitive pricing and great reliability, great performance by engine, safety की बात करें बहुत तगडी सेफ्टी होने वाली XUV 4W में, तो इस वीडियो के लिए बस इत